व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने वाले हैं दिवालिया हो गया मालदीव्स, मोदी से पंगा पड़ा महंगा, भारत की चाल से हुआ पस्त। RJ Raunak का फनतंत्र का एपिसोड है। मालदीव ने अच्छे खासे प्रगतिशील देश ने अपने पैर पे मारी है कुल्हाड़ी, और अच्छा बात नहीं है वहां के लोग कह रहे होंगे, लेकिन सरकार ने कहा हम अड़ियल हैं, तो लोग भी कह रहे होंगे रुक जा आन दे इलेक्शन तुझे मैं बताऊं, लेकिन कोलैप्स होएगी गवर्नमेंट मुझे लग रहा है।
कुल्हाड़ी। अच्छा बात नहीं है।
देखते पूरी वीडियो, वन टू थ्री गो।
तो दोस्तों वही हुआ जो हमने कहा था।
Yes,
भारत से पंगा लेने के सिर्फ दो महीने के अंदर ही मालदीव हो गया है खत्म।
कंगाल
आज उसके दिवालिया होने की नौबत आ चुकी है। मोइजू भी कटोरा लेकर घर घर भीख मांगने की तैयारी कर रहे हैं।
डिक्लेयर्स,
वो कब तक मालदीव के राष्ट्रपति रहेंगे ये कोई नहीं जानता। उन्हें भी अपने देश में भर भर के गालियां पड़ रही हैं।
शर्म करो।
कंगाली की हालत इस देश की यह है कि उसे श्रीलंका और पाकिस्तान से मदद मांगनी पड़ रही है।
<laughs> ये क्या हुआ?
पाकिस्तान क्या मदद करेगा?
और तो और सूत्र ये बता रहे हैं कि अकेले में मोइजू अक्सर ये कह कहकर रोते हैं। क्या कह कहकर?
मोए मोए, अच्छा
मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया। पिछले साल तक मालदीव जाने वाले टूरिस्ट में नंबर वन पर रहने वाला भारत अब इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर आ गया है। कुल मिलाकर भारत से पंगा लेकर मालदीव ने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी नहीं मारी है, बल्कि धार धार कुल्हाड़ी पर खुद बैठ गया है। जिस चीन को वो अपना दोस्त समझ रहा था उसी चीन से लिया अरबों डॉलर का कर्ज उसे तबाह कर रहा है।
वेरी गुड
तो कैसे
हम्म।
करेगा
लक्षद्वीप पर भारत को गाली देने के बाद सिर्फ एक महीने के अंदर ही मालदीव बर्बादी के कगार पर आ गया, कैसे उसका दोस्त चीन आस्तीन का सबसे बड़ा स्नेक निकला,
कर ले इंडिया आउट।
ये
और कैसे भारत ने सिर्फ दो महीने के अंदर मालदीव की स्ट्रैटेजिक काट निकाल ली। ऐसी काट जिसके बाद भारत के सैनिकों के मालदीव से लौटने के बाद भी मालदीव भारत का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। तो आइए आज के फनतंत्र में, आज के इस वीडियो में हम इसी मैटर पे बात करेंगे, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर करना और पसंद आए तो दबा के शेयर करना।
यस दबा के भैया, दबा के।
तो केजरीवाल सर अगर आपकी आज्ञा हो तो शुरू करें।
<laughs> फिर आगे
तो करना।
तो करो ना भाई, ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर।
ओके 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 ओके
दोस्तों शौक बहराइची का मशहूर शेर है कि बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफी था, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा।
एक उल्लू काफी था। उल्लू बैठा था। ये मैंने सुना है।
क्या बात है सर, क्या बात है sir.
very good,
जी हां दोस्तों, इंडिया आउट के स्लोगन के साथ मोहम्मद मोइजू जब मालदीव के राष्ट्रपति बने तो लगा कि मालदीव को बर्बाद करने के लिए वो इकलौते ही काफी। मगर जब भारत के प्रधानमंत्री लक्षद्वीप गए और उसके बाद मालदीव के एक के बाद एक कई मंत्रियों ने भारत के खिलाफ बयान देना शुरू किया तो समझ में आ गया कि मालदीव में अकेला मोइजू ही नहीं है, वहां तो हर शाख पे उल्लू बैठा है।
<laughs> भरे हुए
और फिर मालदीव के गुलिस्तान का भी वही हुआ जो हर शाख पर उल्लू बैठने के बाद होता है।
बैंकरप्ट, यही होता है।
काम खत्म।
पहले भारत के खिलाफ जहर उगलकर मोइजू मालदीव के राष्ट्रपति बने। राष्ट्रपति बनते उन्होंने मालदीव में मौजूद भारतीय सैनिकों को वहां से निकालने की बात की। इसके बदले में मोदी जी लक्षद्वीप क्या गए, पूरी मालदीव सरकार ही बौरा गई।
सिस्टम हैंग
एक के बाद एक मालदीव के तीन मंत्रियों ने मोदी जी को गाली दी। उस देश के पीएम को गाली दी जिस देश के टूरिस्टों के आने से तुम्हारा पेट भरता था।
हाँ।
पॉइंट
उस देश को गाली दी जो तुम्हें दवा से लेकर खाना सब प्रोवाइड कराता था। उस देश को गाली दी जो ना होता तो मालदीव्स कब का क्या हो गया होता।
हॉस्पिटल तक बना के दिया।
राहुल जी खत्म।
हम्म।
जी हाँ, इसलिए जैसे ही मोइजू के चंपू मंत्रियों ने मोदी जी के खिलाफ बकवास की तो पूरा भारत एकजुट हो गया।
चंपू।
अक्षय कुमार से लेकर वीरेंद्र सहवाग तक कई सेलिब्रिटीज ने सोशल मीडिया पर लक्षद्वीप टूरिज्म को सपोर्ट किया। ट्विटर पर बॉयकॉट मालदीव ट्रेंड करने लगा। देखते ही देखते कई ट्रैवल कंपनियों ने मालदीव के लिए बुकिंग कैंसिल कर दी।
बुकिंग कैंसिल कर दी।
और इस सब का हश्र यह हुआ कि जिस भारत से हर साल मालदीव में सबसे ज्यादा टूरिस्ट जाते थे वो इस लिस्ट में पहले से पांचवें नंबर पर आ गया।
पांच में
जिस भारत से 2023 में 2 लाख टूरिस्ट मालदीव गए थे, उसी भारत से 13 फरवरी तक सिर्फ 20,000 टूरिस्ट ही मालदीव गए, एक
सिर्फ बीस हजार, कितना लॉस।
हम्म।
रिपोर्ट के मुताबिक। समझे? इसी मुद्दे पर हमने एक वीडियो बनाई थी, कड़क वायरल हुई। वापस से वीडियो देखना चाहते हैं तो
वो गजब थी वो।
हम्म।
डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया है, ठीक है। वेल, मालदीव आने वाले विदेशी टूरिस्ट में चीन अब पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर रशिया। इस साल अट्ठाईस हजार टूरिस्ट मालदीव आए वहां से, इटली से सत्ताईस हजार, ब्रिटेन से छब्बीस हजार और भारत से सिर्फ बीस हजार।
बस बस बस,
जबकि यही भारत पिछले कई सालों से मालदीव आने वाले विदेशी टूरिस्ट के मामले में नंबर एक पर रहता था।
कौन है बीस हजार?
इसके अलावा भारत सरकार ने मालदीव के साथ ऐसा क्या-क्या किया जिसकी उसे कतई उम्मीद नहीं थी, कैसे मालदीव का सबसे तगड़ा फ्रेंड चाइना ही उसकी बर्बादी की सबसे बड़ी वजह बन गया, वो भी हम आपको बताएंगे।
हम्म।
लेकिन उस... तो दोस्तों हम बात कर रहे थे कि कैसे मालदीव के राष्ट्रपति मोइजू की भारत के खिलाफ नफरत ने सिर्फ दो महीने के अंदर उनके देश को बर्बाद कर दिया।
मुझे लुटिया डुबो दी।
हम्म।
मोइजू ने जब भारत से पंगा लिया तो उन्हें उम्मीद थी कि चीन से पैसा लेकर वो अपना बेड़ा पार लगा लेंगे, मगर
हम्म जरूर
हाँ,
इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ ने मालदीव को आगाह कर दिया है कि चीन से लिया गया कर्जा ही उसे बर्बाद कर डालेगा।
हम्म।
इससे पहले कि हम आपको यह बताएं कि भारत से पंगा लेने के बाद भारत सरकार ने ऐसा क्या किया कि मालदीव के हाथ पैर फूल गए, उससे पहले हम आपको यह बता देते हैं कि किस तरह चाइना छोटे छोटे देशों को कर्जा देकर उन्हें बर्बाद कर रहा है।
ऐसी बात करता है हमेशा,
कर्जा हाँ।
ये ठीक वैसे ही है जैसे इंडिया में बहुत सारे चाइनीज ऐप्स जरूरतमंद लोगों को महंगे रेट पर पर्सनल लोन देकर उसको बर्बाद कर रही है।
हम्म।
आपको बता दें कि ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन की एक रिपोर्ट के मुताबिक मालदीव ने अभी the China Development Bank, the Industrial and Commercial Bank of China and Export Import Bank of China से बहुत भारी कर्जा ले रखा है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट की माने तो 2026 तक पांच बिलियन डॉलर की मालदीव की इकोनॉमी में से उसे एक बिलियन डॉलर तो हर साल विदेशी कर्ज के तौर पर चुकाने होंगे। अब आपको बताते हैं कि चाइना ने मालदीव को फंसाया कैसे। इसे ऐसे समझ लीजिए कि जैसे जिन लोगों की सैलरी ज्यादा नहीं होती या वो अगर कोई छोटा मोटा काम करते हैं तो उन्हें बैंक से आसानी से लोन नहीं मिलता।
नहीं मिलता,
ठीक यही मामला छोटे मोटे देशों का भी है। वर्ल्ड बैंक जैसी संस्थाएं बहुत कम रेट पर लोन तो देती हैं, मगर उनकी लोन देने की जो शर्तें होती हैं वो इतनी मुश्किल होती हैं कि बहुत सारे छोटे मोटे देश उससे लोन ले ही नहीं पाते। यहीं पर एंट्री होती है चाइना जैसे साहूकार देशों की। वो अपनी शर्तों पर इन देशों को महंगे रेट पर लोन दे देता है। इन देशों को भी और कहीं से लोन मिलता तो है नहीं, तो ये चीन की कैसे भी शर्तें मान लेते हैं।
मान लेते हैं,
बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2020 तक चीन ने ऐसे छोटे देशों को 170 बिलियन डॉलर का कर्ज दिया है। चीन दुनिया का सबसे बड़ा कर्ज देने वाला देश है। मिडिल और लोअर इनकम वाले देशों को कर्ज देने के मामले में चीन पिछले 10 साल में तीन गुना रफ्तार से आगे बढ़ा है।
एक डेटा के मुताबिक 40 से ज्यादा ऐसे देश हैं जिन पर चाइना का इतना कर्ज है जो उनकी कुल जीडीपी के 10 परसेंट के बराबर है।
ओ भाई।
जिबूती, किर्गिस्तान, जाम्बिया और लाओस पर चीन का कर्ज उनकी टोटल जीडीपी के 20 परसेंट से भी ज्यादा है। चीन इन कंट्रीज को उनके इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने में हेल्प करता है। ये देश भी कहीं और से पैसा न मिलता देख चाइना से ये लोन ले भी लेते हैं, लेकिन पैसे वापस देने की जब बारी आती है तो इन कंट्रीज को पता चलता है कि इनमें से बहुत सारे हिडन चार्जेस भी थे और ये देश जब इस कर्ज को वापस नहीं कर पाते तो फिर चीन उनसे अपनी शर्तें मनवाने लगता है। ऐसे देशों से चाइना यह कहता है कि तुम ताइवान को मान्यता मत दो, या फिर जिस प्रोजेक्ट को डेवलप कर रहा होता है वो उस प्रॉपर्टी को ही लीज पर ले लेता है।
पॉलिटिक्स भी खेलता है।
जैसे चाइना ने श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट के साथ किया। श्रीलंका ने चाइना की हेल्प से इस पोर्ट को तैयार किया, लेकिन जब वो चीन का कर्जा नहीं दे
नहीं उतार पाया।
तो हाँ।
पाया तो बदले में चीन ने उसी पोर्ट को श्रीलंका से 99 इयर्स, जी हाँ, निन्यानवे साल के लिए लीज पर ले लिया।
प्लीज हम्म।
मालदीव अभी हर साल 400 मिलियन डॉलर कर्ज के पैसे चीन को चुकाता है, मगर 2026 तक ये रकम एक बिलियन डॉलर हो सकती है। आईएमएफ जैसी संस्थाएं पहले ही मालदीव को बोल चुकी हैं कि बेटा चीन से बचकर रहो, ये तुम्हें बेचकर खा जाएगा और
भाई साहब डूबने की कगार पे।
हम्म।
डकार भी नहीं लेगा।
खा रहा है वो।
और आज हालत यह है कि मालदीव कभी भी दिवालिया हो सकता है। उसके देश में चल रहे सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स रुके पड़े हुए हैं और मोइजू इस रायते का ठीकरा पिछली गवर्नमेंट पर फोड़ रहे हैं।
हाँ।
इसीलिए बड़े बुजुर्ग कह गए हैं, बेटा जब पिछवाड़े में दम ना हो तो चौराहे पर जाकर सांड से सिर नहीं भिड़ाना
<laughs>
आ ये।
चाहिए। मगर मालदीव ने वही किया। जनवरी में जब से मोइजू के पिल्लों ने मोदी को भला बुरा कहा था, तब से भारत सरकार ने मालदीव के पेंच कसने शुरू कर दिए थे।
पिल्ले पिल्लो ने भैया।
सबसे पहले तो भारत ने मालदीव को मिलने वाली मदद कम कर दी। भारत सरकार ने 2023 के बजट में मालदीव को पहले 400 करोड़ और फिर 300 करोड़ यानी टोटल 700 करोड़ रुपए दिए थे, मगर इस बार के बजट में भारत ने इस मदद को घटाकर सीधे 600 करोड़ कर दिया।
हम्म, और कम कर दो।
मतलब ये क्लियर था बेटा कि हमें आग दिखाओगे तो फिर मदद भूल जाओ।
हम्म।
दूसरा गेम भारत सरकार ने मालदीव के साथ और खेल दिया। मोइजू राष्ट्रपति बनने के बाद लगातार कह रहे थे कि मालदीव में मौजूद भारतीय सेना के जवान वहां से चले जाएं।
हम्म इंडिया आउट इंडिया आउट।
बाद में शर्त रखी कि ठीक है हमारे सैनिक चले जाएंगे, मगर इसके बदले हम अपने टेक्निकल स्टाफ को वहां रखेंगे। मालदीव भारत की शर्त को मान गया। साथ ही भारत ने मालदीव को कहा कि हम 10 मार्च नहीं बल्कि मिड मई तक अपने स्टाफ को चेंज करेंगे, जिसके लिए मालदीव मान गया। इस बीच भारत ने लक्षद्वीप के नजदीक मिनिकाय पर आईएनएस जटायु पर नेवल बेस बनाना शुरू कर दिया। इस बेस से मालदीव का डिस्टेंस सिर्फ 524 किलोमीटर है। आपको बता दें कि लक्षद्वीप और मिनिकाय आइलैंड 9 डिग्री चैनल पर है, जहां से हर साल लाखों करोड़ों डॉलर्स का बिजनेस होता है। यह नॉर्थ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया के बीच का रास्ता है। इतना ही नहीं, भारत सरकार ने मिनिकाय पर एयर स्ट्रिप बनाने का भी फैसला किया है। इसके अलावा अगाती आइलैंड की एयर स्ट्रिप को अपग्रेड किया जा रहा है ताकि भारतीय सेनाएं हिंद और अरब महासागर पर पूरा कंट्रोल रख सके। जैसे ही मिनिकाय में नेवल बेस बनेगा, उस एरिया के आसपास चीन की नेवी की हरकतों पर नजर रखी जा सकेगी।
नज़र रखी जाएगी।
इसके अलावा अगर किसी कमर्शियल जहाज को सुंदा और लोमक की खाड़ी की तरफ जाना है तो उसे 10 डिग्री चैनल यानी अंडमान निकोबार आइलैंड के पास से गुजरना होगा। ऐसे में दोनों जगहों पर सिक्योरिटी टाइट होने से भारत को किसी भी तरह के समुद्री खतरे से बचाया जा सकेगा।
मतलब भारत ने मालदीव से अपने सैनिक हटाने के लिए दो महीने का जो एक्स्ट्रा टाइम लिया था, उसी टाइम के दौरान भारत ने मालदीव की काट खोजते हुए अपनी समुद्री सीमा के पास ही एक नेवल बेस बना लिया।
हम्म वहीं पे नेवल बेस बना लो।
तो कुल मिलाकर मोइजू और उसके मंत्रियों के भारत से पंगा लेने पर भारत का तो कुछ नहीं बिगड़ा, मगर मालदीव ने दो महीने में अपना सत्यानाश जरूर करवा लिया।
इनके तोते उड़ गए।
इसके साथ ही उसके हाथ से हमेशा हमेशा के लिए इंडियन टूरिस्ट गए, इंडिया से मिलने वाली फूड और मेडिकल फैसिलिटीज गई, इंडिया के तौर पर एक भरोसेमंद दोस्त भी गया, और जिस चीन के भरोसे उसने ये सारा पंगा लिया वही चीन आज उसकी बर्बादी की सबसे बड़ी वजह बन सकता है।
सत्यानाश। गया बिल्कुल नजदीक से। उनकी लुटिया डुबो रहा है वो।
मालदीव और भारत का कॉन्फ्लिक्ट हो या पाकिस्तान और भारत का, दोनों ही मामलों में एक चीज प्रूव होती है दोस्तों कि वहां बैठे कट्टरपंथी इस्लामी सरकारें सिर्फ भारत से दुश्मनी निकालने के लिए अपने अपने देश को ही बर्बाद करने पर तुली।
हाँ। अपना देश भी हाँ बर्बाद करने पे।
पाकिस्तान और मालदीव दोनों ही भारत के पड़ोसी देश हैं, दोनों ही देशों के साथ भारत की
दोनों।
हम्म।
कल्चरल हिस्ट्री भी जुड़ी है और दोनों ही देश भारत के नेचुरल पार्टनर भी हैं। मगर इन दोनों देशों में बैठी कट्टरपंथी जिहादी सरकारें मोदी से दुश्मनी निकालने के लिए उस चीन की गोद में बैठने को तैयार हैं जिससे उसका कोई कनेक्शन ही नहीं है।
<laughs> हम्म।
ये लोग मोदी को मुसलमानों का दुश्मन मानकर भारत से रिलेशन नहीं रखते और भारत के बदले उस चीन की गोदी में जाकर बैठ जाते हैं जो अपने यहां उइगर मुसलमानों पर सबसे ज्यादा
जो लूटना नहीं चाहता।
अरे वो तो हाँ हाँ।
जुल्म कर रहा है, उनकी मस्जिदें गिरवा रहा है, उन्हें नमाज पढ़ने से रोक रहा है।
इनका कोई मान धर्म नहीं है वैसे बेसिकली।
मगर नहीं, इन्हें चीन अपना दोस्त लगता है।
पैसे वहीं लुढ़क जाते हैं।
वो चीन इन्हें अपना यार लगता है जो कभी किसी का सगा नहीं है। वो चीन जो एक साहूकार की तरह हर किसी को लूटना चाहता है।
हम्म।
वो चाइना जो रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव का झांसा देकर लाओस से पाकिस्तान जैसे कई देशों को बर्बाद कर चुका है।
हम्म।
वैसी ही बर्बादी अब मालदीव में कर रहा है, मगर इन देशों में बैठी कट्टर सरकारों को नफरत के अलावा और कुछ दिखाई ही नहीं देता। मगर भारत सरकार ने बड़ी चालाकी से कोई तमाशा क्रिएट किए बिना सिर्फ दो महीने के अंदर ही मालदीव को उसकी औकात बता दी।
हम्म।
यही वजह है कि आज न उसके पास भारत जैसा एक भरोसेमंद दोस्त बचा है और न ही भारत से हर साल आने वाले लाखों टूरिस्ट।
डिप्लोमेसी, this is diplomacy.
और ये सारा काम उसने बिना किसी हो हल्ले के बड़े शांति के साथ किया है और किसी को पता भी नहीं चला। तो बॉस, ये था मालदीव मुद्दे पर हमारा डिटेल्ड वीडियो।
हम्म।
उम्मीद करता हूं आपको इसमें दी गई इंफॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए।
भाई सबसे एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस ये जो हुआ ना, ये जितना भी एटीट्यूड जो मालदीव ने दिखाने की कोशिश करी, उसमें क्या हुआ, इंडिया ने कहा कि रुको, मई तक का हमने दिया टाइम, तुम्हारी तो जो तुम्हारी वो है ना बातें मान लेंगे, लेकिन गलती से भी ना अब तुम उस लायक नहीं रहोगे कि भैया हमें थोड़ा सा मेडिकल हेल्प भी दे दो।
हम्म। एक मतलब हाँ।
देगी इंडिया देगी, लेकिन उस तरीके से नहीं जो एक दोस्ती के तरीके से करा जाता है।
हम्म। नहीं हाँ। हम्म।
नो डाउट इंडिया तो भैया देखो हमेशा मदद करता है सबकी, चाहे दुश्मनी हो चाहे दोस्ती हो, हर एक चीज।
हम्म।
लेकिन कुछ देशों ने ऐसा ठान लिया है कि आंख दिखाऊंगा, दिखा ले फिर हमें क्या मतलब।
हाँ। <laughs>
पाकिस्तान ने दिखाई दिया, आज अपना भट्टा बैठ के लेके बैठा है, मालदीव उसी रास्ते पे चल पड़ा है, चाइना बैठा रहता है।
हम्म।
इंडिया के चंगुल से कैसे निकाले किस किस देश को।
और एक चीज देखना, पूरी दुनिया को पता है कि चीन सबसे ज्यादा इस्लाम को पैरों में रखता है, सबसे ज्यादा, मतलब सबसे ज्यादा डिसरेस्पेक्ट वहीं पे होती है।
हाँ बहुत,
जहाँ आप ना ही मतलब वहां तो हर चीज बैन है सारी, वो मस्जिद है वो च- मतलब तोड़ तोड़ भी चुका है।
वो तो बिल्कुल मतलब नहीं रखता।
लेकिन फिर भी ये देख जो सबसे ज्यादा वो बनते हैं ना, जैसे पाक हो गए, हम तो मुस्लिम हम इस्लाम, ये सबसे ज्यादा उसके पैर छोड़ो पिछवाड़े ही चाटते हैं बिल्कुल हिंदी में बोलो तो हाँ कह तो रही हूँ बिल्कुल घुसे रहते हैं उसमें।
जाके चंगुल में फंसते हैं और पैर पूजते हैं उसको जाके बिल्कुल। और इंडिया ने बहुत बड़े किया, नेवल बेस भी बना दिया, एयर स्ट्रिप भी बना दिया, ठीक है, और अपना इंडियन ओशन में और स्ट्रांग रहेगी इंडिया, क्योंकि समुद्री खतरा बहुत बड़ा होता है।
हम्म।
और चाइना जिस तरीके से कोशिश कर रहा है ना इस तरह, क्योंकि वो ये सोच रहा है कि वहाँ से फिलीपींस, इंडोनेशिया से घूम के उनका जहाज जाता है, वो डायरेक्ट सोच रहा है पाकिस्तान से वो सी पैक बना के वहाँ से कर लेता, कर कुछ भी ले, हो रहा तेरा कुछ ना चाइना, ठीक है
पाकिस्तान तो वो पैसे खा गया इनके कहाँ बना रहा हो कुछ भी।
भाई। देखो आज का वक्त जो है ना, मानो या ना मानो, इंडिया का है और आने वाला वक्त भी इंडिया का, और इंडिया बनेगा सुपर पावर, चाइना को पीछे छोड़ देगा।
हम्म।
लगेगा वक्त, नो डाउट लगेगा वक्त, टाइम लगेगा, परिश्रम लगेगा, लेकिन इंडिया निकलेगा आगे, क्योंकि नीयत है इंडिया की।
हम्म।
चाइना की भी नीयत है, लेकिन इंडिया की ना वो एक वो दिखता है कि लीडरशिप क्वालिटीज़ भी बहुत गजब है मोदी जी की। और सबसे बड़ी बात होती है कि इंडियन इंडियन का एक वो माइंडसेट हो चुका है, हमें लाइफस्टाइल बदलना है, लाइफस्टाइल चेंज करना है, हमें भी चाहिए लग्जरी लाइफस्टाइल हर एक चीज़।
हम्म।
और इंडिया भाई कंज्यूमर है बहुत तगड़े लेवल पर, अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर शेयर करेगा।
हाँ।
अर्जुन ने बहुत बड़े बना और सही कहा, वो पिल्ले जो भौंक रहे थे ना, उनका इला, इलाज तो हो ही गया, इसका भी हो जाएगा, सरकार भी जाएगी इसकी।
हटा तो तभी दिए थे वो।
और मई तक मुझे लग रहा है ये हट जाएगा और दूसरी सरकार बोलेगी हम अपने पुराने बेवकूफ़ आदमी के लिए क्षमा चाहते हैं।
हम्म। हाँ।
<laughs> मिलते हैं वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।